हेलो दोस्तों आप सबी के मेरी चैनल पर एक बाद फिस्से सौगत है और आज हम बनाएंगे बिना अबन, बिना अंडे, बिना बटर के बहुत ही सौफ और स्पाँजी इसके लिए टूटी फूटी एगलिस केक जो बनाना बहुत ही असान है और इसका टेश्ट और फ्लेवर बहुत ही टेश्टी होता है तो चलिए फटा फट से रेसेपी देख लेते हैं यहां मैंने औरेंज रेड ग्रीन कलर के टूटी फ्रूटी ली हो और अब हम एक कप दूद दालेंगे यहां मैंने फुल फ्रेट क्रीम का यूज किया है और अब हम इसमें सेम कप से भी हाफ रिफाइन ऑल डालेंगे और इसमें एक चमच वनीला एसेंज डालेंगे और इन सब ही इंग्रीडियन को हम चमच से ही अच्छे से एक से दो सेकेंड के लिए मिक्स कर लेंगे और अब हम इसी मिक्सचर में एक कप चीनी डालेंगे यहाँ मैंने इंस्टन बनाने के लिए डायरेक्ट चीनी का यूज की हो आप चाहे तो चीनी को ग्राइंड भी कर सकते हैं और अब हम चीनी डालकर इसे अच्छे से मिल्क में मिक्स कर लेंगे जिससे चीनी जल्दी घुल जाएगा और एजली ये मिक्स हो जाएगा और आप देख सकते हैं यहाँ मैंने इसे एक मिनट के लिए मिक्स कर लिया है और अब हम एक इस तरीके से प्लेट लेंगे और एक च्छनी लेंगे और च्छनी के उपर हम एक कप मैदा डालेंगे यहाँ मैं इसे ग्राम से बोलू तो यह देड़ सो ग्राम मैदा है मैदा डालकर हम इसे अच्छे से चान लेंगे केक बनाने के लिए आप जब भी मैदे का यूज करें तो आप चान के यूज करें जिससे केक बहुत ही स्पॉंजी और सॉफ्ट बनेंगे और आप देख सकते हैं मैदा को यहां मैंने अच्छे से चान लिया है और एक चम्मच मैदा हम टूटी टूटी फ्रूटी में डालेंगे और टूटी फ्रूटी में मैदे को अच्छे से मिक्स कर लेंगे जिससे मैदे का कोटिंग टूटी फ्रूटी के ऊपर अच्छे तरीके से आ जाएगा और अब हम सेम चंडी में ही दो चम्मच कस्टड पॉडर डालेंगे यहां मैंने ज़गह कॉनफीलार का भी यूज़ कर सकते हैं और आधा चमच बेंकिंग पोडर डालेंगे और एक चोथा यहीचमच बेकिंग सोडा डालेंगे यहाम पहलाकश हैं और अब हम स्पून चमच से हिंग दरम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे जिससे ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा और अब हम टूटी फुरूटी को भी मैदे में और अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम सूखे इंग्रीडियन्ट को मिल्क में एक एक चमच करके डालेंगे और हम इसमें एक बार में आधा मैदे वाले इंग्रेडियन डालेंगे और इसे अच्छे से स्पून या स्पैचुला से ही हम एक ही सरकल में घुमाते हुए मिक्स कर लेंगे आप चाहे तो cut and fold मेथड से भी इसे मिक्स कर सकते हैं और आप देख सकते हैं यहां मैंने आधे मिक्स्चर को अच्छे से मिल्क में मिक्स कर लिया है और अब हम आधे बचे हुए ड्राइ इंग्रेडियन को एक बार फिर से मिक्स कर लेंगे और इसे भी हम चमच से एक ही डायरेक्शन में इस तरीके से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे और इसका बिल्कुल ही smooth सा batter भना लेंगे हमें इसे तब तक mix करना है जब तक ये lumps free ना हो जाए और आप देख सकते हैं यहां मैंने इसे अच्छे से mix कर रही हूँ और आप इसे बीच बीच में चिक कर ले और आप देख सकते हैं इसे mix करते हुए लगभग एक से देर्ड मिनिट लगे हैं और बैटर हमारा बिलकुल स्मूथ कंसिस्टेंसी में बैटर हमारी तयार हो गई है और आप देख सकते हैं बैटर हमारा बहुत ही बढ़ियां शाइन कर रहा है और अब हम इसमें हाफ या आधे टूटी फूरूटी डाल देंगे और एक से देर्ड चमच टूटी फूरूटी को हम रख लेंगे इसका यूस हम बाद में करेंगे और आप देख सकते हैं यहां मैंने टूटी फूरूटी को भी अच्छे से बैटर में मिक्स कर लिया है और हम इसमें हाफ टी स्पून या आधा चमच विनिगर डालेंगे विनिगर डालने से आपका केक और ज़्यादा सॉफ्ट और लाइट वेट बनेगा और आप देख सकते हैं विनिगर डाल कर मैंने इसे एक बार फिर अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लिया है और अब हम केक के बैटर को साइट रखेंगे और केक बेक करने के लिए यहां मैंने केक टीन में बटर पेपर डाल करके इसे ऑईल से अच्छे से ग्रीस कर लिया है और अब हम इसमें केक वाला बैटर डालेंगे बैटर डालकर हम इसे एक से दो बार अच्छे से टैप कर लेंगे और अब हम इसके उपर बाकी बचे हुए टूटी फ्रूटी डालेंगे इस तरीके से आप टूटी फ्रूटी डालेंगे तो टूटी फूटी आपकी बिल्कुल इक्वल सारे बैटर में अच्छे से रहेंगी नहीं तो टूटी फूटी नीचे तले में जाके बैठ जाएगी और आप देख सकते हैं बैटर हमारा बिल्कुल अच्छे से सिट हो गया है और अब हम इसे बेक करने के लिए एक कुकर लेंगे और इसके नीचे एक इस तरीके का छोटा सा प्लेट डालेंगे और अब हम इसके उपर केक वाला बैटर डालेंगे बैटर को यहां मैंने कुकर के अंदर अच्छे से सिट कर लिया है और अब हम कुकर का ढखकर लगाएंगे और इसका विसल निकाल देंगे जिससे कुकर में पिलकल भी प्रेसर नही आएगा लेकिन कुकर हमारा पिलकल ओवन जैसा काम करेगा और आप देख सकते हैं हमेने विसल निकाल ली हूँ यहां मैंने कुकर को प्री हिट नहीं की थी इसलिए हम 20-25 से के लिए हाइ फ्लेम पे कुकर को रखेंगे और स्लो फ्लेम पे हम इसे 25-30 मिनट के लिए पकने देंगे 25-30 मिनट हो गया है और अब हम कुकर को चेक कर लेंगे और आप देख सकते हैं एक लिस्ट तूटी फ्रूटी केक हमारा अच्छे से बेख हो गया है तो हम एक इस तरीके से क्लीन नाइफ या चाकू लेंगे और हम इसे सेंटर में डाल कर निकालेंगे और आप देख सकते हैं चाको हमारा बिल्कुल क्लीन निकला है इसका मतलब है कि टूटी फ्रूटी केक हमारा अच्छे से बेख हो गया है और अब हम इसे ठंडा होने देंगे और यहां मैंने इसे ठंडा होने के बाद निकाल लिया है और आप देख सकते हैं बिल्कुल बाजार जैसा बिटैनिया तरीके से बाहर निकाल लेंगे और अब हम इसे अच्छे से इसका बटर पेपर को साइट से रिमूफ कर लेंगे या निकाल लेंगे और अब देख सकते हैं बटर पेपर भी इसली केक से बाहर निकल रहा है तो अब हम बटर पेपर को केक में से निकाल करके मैं आपको इसे कट करके दिखाती हूँ यहां मैंने केक को पूरे तरीके से ठंडा नहीं किया है यह अभी हलका गरम है और यह देख सकते हैं पीछे से भी बिल्कुल बढ़िया और सौफ्ट बना है और अब हम एक नाइफ लेंगे और नाइफ से केक को बीच में से कट कर लेंगे और आप देख स इंस्टेंट और जटपट से बिल्कुल बाजार जैसा टोटी फ्रूटी केक घर पे बनके तयार हो गया है और अब हम इसके बिल्कुल मार्केट जैसे छोटे छोटे स्लाइस कट कर लेंगे और आप देख सकते हैं यहां मैं बिल्कुल बाजार जैसा बिटैनिया केक की तरह इसके slice cut कर ले रही हूँ और आप देख सकते हैं केक हमारा कितना बढ़िया पका है और अब आपको जब भी भी बिटैनिया जैसा केक घर पे बनाना है तो घर के ingredient से आप easily फटाफट से बना सकते हैं और आप देख सकते हैं केक का यहां मैंने इसे slice में cut कर लिया है और इसका एक एक पीस बहुत ही बढ़िया बाजार जैसा बनके तयार हुआ है और यह अभी हलका सा गरम है और आपको मैं सारे केक को एक एक करके दिखाती हूँ यह अंदर से भी बहुत ही soft और spongy बने हैं और आप इस केक को इस तरीके से बनाएंगे बच्चों के टिफिन हो या छोटा मोटा पार्टी हो तो बच्चों को यकीन ही नहीं होगा कि आपने इसे घर पे बनाया है और अब हम इसे चमस्चे कट कर रहे हैं और आप देख सकते हैं कि एक हमारा बहुत ही जादा सॉफ्ट बना है तो अगर आपको मेरी रेसेपी अच्छी और हेल्फुल लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें चैनल को सस्क्राइब करें और अधिक से अधिक शेयर करें मैं आप सभी के लिए ऐसी और भी नई और इसी रेसेपी लाती रहूंगी और इस तरीके से आप घर पे ही बहुत हेल्थी और टेश्टी एजिली केक बना सकते है जो घर में बच्चे हो या बड़ी सभी को बहुत पसंद आएगा और इस तरीके से आप केक बना कर इसे एक हफ़ता के लिए फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं ये बिल्कुल भी खराब नहीं होगी और चलिए मिलती हूँ मैं आप सभी के साथ एक और नए रेसेपी में तब तक आप इस रेसेपी को जरूर ट्राइ करें और अपना फीड़ बैक और एक्सपीरियंस मेरे साथ जरूर शेयर करें थैंक्स पॉर वाचिंग